नमस्कार, मैं अनुराधा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Be simple Anu में। आज की वीडियो हम लेकर आए हैं कि वुलन कपड़े कैसे धुले जाएँ। अगर आपके पास वुलन कपड़े धुलने के लिए जो लिक्विड सोप आता है वो नहीं है तो तो चलिए वीडियो अपनी शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिया है अपना एक स्वेटर, ये फर वाला है, बहुत ही सॉफ्ट होता है। अगर मशीन में इसे वॉश करेंगे तो ये इसके धागे निकल जाते हैं और इसके जो रेशे हैं ये ख़राब हो जाते हैं। तो इसे हम हैंड वॉश ही करेंगे। और यहाँ पर मैंने ली है एक बकेट, इसमें लिया है मैंने तीन डब्बे पानी जो अभी मैंने आपको दिखाया है। आप कपड़ों के हिसाब से पानी जो है वो आ, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं दो स्वेटर धुल रही हूँ अपने, आ, एक अपना कोट धुल रही हूँ जो वुलन है और दूसरा अपना जो है वो फर वाला मेरा एक कुर्ता है उसको धुल रही हूँ। तो यहाँ पर हमने लिया है शैम्पू और शैम्पू पूरा अपने पानी में हम मिक्स कर देंगे। अच्छे से निकाल लीजिएगा सारा निचोड़ के, भाई पैसे वसूल करने हैं, बिल्कुल भी रहना नहीं चाहिए। अगर अगर आपको ये लगता है कि एक पाउच आपका कम रह गया है, जैसे मैंने अभी इसमें झाग बनाए हैं आप देख सकते हैं, तो मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा इसमें आधा पाउच और डाला है। अब उसमें हम इसको मिक्स कर देंगे, अच्छे से डिप कर देंगे और डिप करने के बाद कम से कम पाँच मिनट हम छोड़ देंगे। हाथ से हल्के हाथों से हम इसे रगड़ सकते हैं। जहाँ पर आपका जो स्वेटर है वो अगर कहीं दाग लग रहा है या उस पर कुछ गिर गया, कुछ लग गया तो उसे रगड़ सकते हैं। मैं जो गला है उस पर थोड़ा सा मैं इस पर लगा रही हूँ, क्योंकि ऑयल जब हम लगाते हैं अपने बालों का तो वो आ, हमारी नेक पर लगता है और फिर वहाँ से हमारे कपड़े ज़्यादा गंदे होते हैं। तो हल्के हाथों से मैं थोड़ा थोड़ा पानी लेकर उस पर रगड़ रही हूँ, आप देख सकते हैं। और फिर हम इसे बाल्टी में ही, बकेट में ही हम हल्के हाथों से इसे ऊपर नीचे थोड़ा सा दबा के और इसे धुलेंगे। ज़्यादा तेज़ मत कीजिएगा वरना जो सॉफ्ट इसके जो रेशे हैं वो निकल जाते हैं, फर इसके ख़राब हो जाते हैं। तो इसीलिए इसको आराम से धुलना है हमें और पाँच मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से बकेट में छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट छोड़ने के बाद अब इसे हल्के हाथों से मैं निचोड़ रही हूँ, बहुत हल्के हाथों से। और जो दूसरा जो मेरा कोट है वुलन कोट, वो मैं अब डालूंगी, क्योंकि ये लाइट कलर का है इसलिए मैंने दोनों अलग अलग धुले हैं, एक साथ नहीं। अगर कलर नहीं निकलता है तो आप एक साथ डाल सकते हैं, क्योंकि मैं इन्हें फर्स्ट टाइम वॉश कर रही थी तो मुझे थोड़ा डर था कि कहीं कलर ना निकल जाए इसका, क्योंकि एक लाइट है और एक थोड़ा सा डार्क है। तो अब इस कोट को भी मैं अपने वॉश करने के लिए डाल रही हूँ, इसे बाद में डाल रही हूँ। इसे भी हम सेम तरीके से ही धुलेंगे, उसी तरह से जैसे हमने अपने कुर्ते को धुला था। तो बहुत आसान तरीका है। अगर आपके पास लिक्विड जो है वो ख़त्म हो जाता है, अगर आप अपने वुलन कपड़े धुल रहे हैं और अगर कहीं घूमने गए हैं या कहीं शादी में या कहीं रिश्तेदारी में जाते हैं और कई बार होता है कि यार कपड़े अब कैसे धुले जाएँ, तो आप बहुत आसान सा तरीका है, बस अपना शैम्पू लीजिए और उसमें आप डिप कर दीजिए और बहुत हल्के हाथों से हम इसे रगड़ के साफ़ कर लेंगे। तो इससे कपड़े ख़राब नहीं होंगे, बल्कि अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। बिल्कुल जो है इनकी शाइन जो है वो ख़राब नहीं होती है। तो इसको भी मैं पाँच मिनट के लिए ऐसे ही डिप करके छोड़ दूँगी। उसके बाद हम उसी तरह से धो लेंगे जैसे हमने अपना पिंक वाला वॉश किया है। तो आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए हैं और मैं दोबारा से इनको धुलने के लिए आ गई हूँ और इसको बिल्कुल उसी तरह से धुला है मैंने जैसे मैं पिंक वाला वॉश कर रही हूँ। निचोड़ना आपके ऊपर है, हल्के हाथों से आप निचोड़ सकते हैं क्योंकि भाई सर्दी का मौसम है। अगर आप इन्हें ड्राई नहीं कर रहे, मशीन में नहीं करते हैं, क्योंकि मशीन में ड्राई करने से कपड़े अक्सर वुलन कपड़े ख़राब हो जाते हैं। तो हल्के हाथों से हम इसे निचोड़ेंगे नहीं तो सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं ये। और सर्दी में वैसे भी धूप कम होती है तो हल्के हाथों से आप इसे निचोड़ सकते हैं और देख सकते हैं जितना मैल गंदगी थी वो निकल चुकी है। पानी मैंने थोड़ा ही लिया था क्योंकि मुझे दो ही स्वेटर जो है वो वॉश करने थे अपने, अपना कोट और अपना पिंक कलर का कुर्ता। तो अब ही इन्हें हम साफ़ पानी में धुलेंगे दो से तीन बार, या फिर जब तक कि आपका जो पानी है वो साफ़ ना हो जाए, अच्छे से साफ़ हो जाएगा उसके बाद हम अब इन्हें सूखने के लिए डाल देंगे। तो दो से तीन बार हो गया है, आप देख सकते हैं पानी इनमें से हमने निकाल दिया है अच्छी तरह से। और उसके बाद हम हल्के हाथों से इसको निचोड़ के फिर इसका जो जो गंदा पानी है वो हम निकाल देंगे और सूखने के लिए डाल देंगे। आप चाहें तो धूप में डाल सकते हैं, क्योंकि अगर आप शेड में सुखाएंगे तो कपड़े बहुत ज़्यादा टाइम लेंगे, सूखेंगे नहीं। तो आप इन्हें धूप में भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि धूप में नहीं डालना है, क्योंकि सर्दी के कपड़े हैं, मोटे हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं सूखने में। तो आप इसे शेड में ना सुखा के धूप में सुखा सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि जितना इसमें पानी था शैम्पू का वो सारा मैंने निकाल दिया है अच्छी तरह से। और उसके बाद फिर हम इन्हें बाहर सूखने के लिए डाल देंगे। बहुत आसान तरीका है, बहुत ही ज़्यादा आसान, आप घर पे आराम से धुल सकते हैं। खासकर जब हम कहीं जा रहे होते हैं, हमारा हर कोई अपने साथ तो नहीं लेके जाता कि भाई उन्हीं कपड़े हमें वॉश करने हैं, और कई बार हम जहाँ जाते हैं वहाँ मिलता भी नहीं है, लेकिन शैम्पू आपको हर जगह मिल जाएगा। आपके अपने साथ भी लेके जाते हैं। कई बार हम किसी होटल में या कहीं रुकते हैं तो वहाँ पे भी हमें शैम्पू तो बहुत आसान तरीके से मिल जाता है। अगर बच्चों के कपड़े हैं और वो भी बहुत सॉफ्ट हैं, ख़राब होने का डर है, तो इस तरीके से आप इन्हें धुल सकते हैं।
आप देख सकते हैं कि जितना शैम्पू का जो पानी था वो सब हमने निकाल दिया है और मैंने तीन बार इनको साफ़ पानी से वॉश किया है। उसके बाद हल्के हाथों से मैं इनको निचोड़ के अपनी टंकी पे डाल रही हूँ। टंकी पे डाल देंगे, जितना एक्स्ट्रा पानी होगा वो टंकी पे निकल जाएगा। मैं एक से डेढ़ घंटे इनको ऐसे ही टांग के छोड़ दूँगी। उसके बाद हल्के हाथों से, क्योंकि पानी है तो ऊपर तो रहता नहीं है, टंकी इस पर लटके हुए कपड़ों में नीचे आ जाता है, तो आप नीचे से भी हल्के हाथों से उनको निचोड़ सकते हैं और उसे फिर आप बाहर डाल दीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने हल्के हाथों से इनको निचोड़ लिया है, क्योंकि अगर नहीं निचोड़ेंगे तो ये नहीं सूख पाएंगे, इनका पानी निकलेगा ही नहीं। और आप देख सकते हैं कि पानी एकदम साफ़ हो गया है हमारी बकेट में। अब हमारे कपड़े धुल चुके हैं। मैंने तीन से चार बार इन्हें अच्छे से पानी में वॉश कर लिया है और देख सकते हैं पानी एकदम साफ़ है। टंकी पर टांग दिया है एक से डेढ़ घंटे के लिए, इसमें पानी नीचे आ जाएगा सब लटके हुए कपड़ों पे। उसके बाद हम इन्हें बाहर धूप में डाल देंगे। तो अब मैंने इनको बाहर धूप में निकालने के लिए जो है निचोड़ना शुरू किया है। आप नीचे की साइड से इनका पानी जितना भी आ जाता है वो आप निकाल दीजिएगा, बहुत आसान से निकल जाएगा क्योंकि सारा पानी नीचे आ जाता है, आप देख सकते हैं। और उसके बाद आप इसे कहीं भी हैंगर में या आप ऐसे ही रस्सी पे डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। तो ये रही मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो, ये तरीका आपको अपने वूलन कपड़े वॉश करने का, तो उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thank you for watching.